So welcome back student. तो आज हम करेंगे आ, कुछ नए क्वेश्चंस। तो आज हम लेकर के आए हैं percentage, profit and loss, discount वाले क्वेश्चन है, तो परसेंट से ही रिलेटेड, ऑब्वियसली परसेंट से रिलेट होते हैं। तो आप इसको पॉज कर सकते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, और फिर मैं सॉल्यूशन तो करा ही रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो कोई और वीडियो में मैं इन क्वेश्चनों को सिखा दूंगा, ठीक है, कि एक्चुअल में ये कैसे करते हैं। तो देखते हैं, अभी हम practice questions कर रहे हैं, तो हिंदी में भी लिखा है और इंग्लिश में भी लिखा है, आपको जैसा लगे। सो देखते हैं, the seller sells a smartphone, इतने रुपए में उसने सेल किया है, face a loss of fifteen percent, ठीक है, and the what is the price smartphone must be sold if the seller wants to gain a fifteen percent profit. मतलब पंद्रह परसेंट Profit हो जाए तो वो कितने में बेचेगा। अभी तो उसने पच्चीस सौ पचास में बेच दिया, तो परसेंट पंद्रह परसेंट लॉस हो गया। ओके, तो हम ये देखेंगे। अब एक बात सोचो, पंद्रह परसेंट लॉस हो गया, इसका मतलब एटी फाइव परसेंट में सेल किया उसने, एटी फाइव परसेंट मतलब अपॉन हंड्रेड, वो भी किसका होगा, कॉस्ट प्राइस का रहता है, ठीक है। आ, मतलब जैसे बोलते हैं क्रय मूल्य, I think बेचना मतलब विक्रय, हाँ खरीदना यानी कि कॉस्ट प्राइस, ठीक है। तो eighty five percent of cost price equals to selling price, जो कि selling equals to selling price होता है, ठीक। एटी फाइव परसेंट में बेचा ना, जब पंद्रह परसेंट लॉस हुआ, हंड्रेड परसेंट में खरीदा तो एटी फाइव परसेंट में बेच दिया, तो eighty five percent of cost price equal selling price. तो मैं बस ये समझाने के लिए लिख रहा हूँ, of C P equal selling price हमें दिया है आ, ये, तो ये उधर पहुंचा दो, तो सी पी की वैल्यू आएगी twenty five five zero into hundred upon eighty five, right. पाँच से काट दो, पाँच एकम पाँच और पाँच सात पैंतीस, सत्रह, जे काटेंगे पचम पच्चीस जीरो, नहीं पाँच एक पचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच जीरो, ठीक है, सत्रह तीन इक्यावन और जीरो तीन हज़ार। तो हमें आएगा पड़ेगा कितने का, तीन हज़ार रुपये का, ठीक है, तीन हज़ार का पड़ेगा। अब वो क्या कह रहा है कि पंद्रह परसेंट Profit हो जाए, यानी कि एक सौ पंद्रह परसेंट में बेच सकते हैं हम, एक सौ पंद्रह परसेंट ऑफ किसका, तीन हज़ार का ना, तो ये सेलिंग प्राइस ही आएगी हमारी, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो हटा दो, तीन पचे पंद्रह, हासिल तीन एक तीन और एक चार, तीन एकम तीन और एक जीरो, और ये हमारा फोर्थ आंसर, ठीक है। मैं थोड़ा फास्ट पढ़ाऊंगा, तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। If a shirt sold ten percent of a profit at a price of rupees three thirty, मतलब वो ये कह रहा है कि हमने जो शर्ट है वो दस परसेंट का Profit में सेल कर दी, ठीक है, और वो प्राइस जो है तीन सौ तीस रुपये है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितनी होगी, बहुत ईजी है। तो दस परसेंट के Profit में यानी एक सौ दस परसेंट में बेच दिए, राइट, वो भी किसका एक सौ दस, C P equals to S P, ये मैं लिख देता हूँ। तो एक सौ दस ऑफ हंड्रेड ऑफ सी पी तो निकालना है और सेलिंग प्राइस हमें तीन सौ तीस दे रखी है, ठीक है। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगी, इलेवन से थ्री टाइम्स कटेगा, यानी कि सी पी की वैल्यू कितनी आएगी, तीन हज़ार, सॉरी तीन सौ वैल्यू, ठीक है। पहला क्वेश्चन ठीक।
कोई ट्रिक ब्रिक नहीं होती यार, कोई फॉर्मूले नहीं होते, विदाउट फॉर्मूले के जो क्वेश्चन हो जाते हैं। थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, ईजी है, मतलब प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ट्रिक ही ढूंढते रहना, ट्रिक ही फाइंड करते रहना, और ट्रिक से कभी होंगे नहीं क्वेश्चन सॉल्व। पहले प्रैक्टिस कर लो, ईजी सीख लो, फिर ट्रिक भी आ जाएगी अपने आप। If a shopkeeper sold the product इतने रुपये, आठ सौ चौंसठ रुपये में वो भाई सोल्ड कर रहा है और उसे आठ परसेंट Profit हो जाता है, तो selling price of the product when it sold twenty percent loss, तो सेलिंग प्राइस कितनी होगी अगर उसे बीस परसेंट का लॉस हो जाता है। तो यार पहले जो देखो हमें सेलिंग प्राइस गिवन है और जब आठ परसेंट Profit होता है यानी एक सौ आठ परसेंट में बेचा होगा उसने, of cost price equals to selling price, right. मैं बार बार लिख रहा हूँ ये चीज़। तो एक सौ आठ अपॉन हंड्रेड, इसमें सेलिंग प्राइस हमें तो दे रखी है ना, आठ सौ चौंसठ में बेच रहा है ना, वो सोल्ड कर रहा था, तो आठ सौ चौंसठ, ठीक है, चार से काट देते हैं हम, चार से ही काट देते हैं, ठीक है, चार से ही काट देते हैं, चार दूनी आठ और दो चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी आठ, चार एकम चार, दो चार छः चौबीस, ठीक है। अब छः सात दो नौ, तीन नौ से काट लेते हैं, नौ तीन सत्ताईस और नौ नौ अठारह, दो तीन नौ चौक छत्तीस, तीन से तीन आठ चौबीस। सीपी की वैल्यू मतलब होने वाली है आठ सौ रुपये, ठीक है। अब वो कह रहा है कितने में बेचें कि हम ट्वेंटी परसेंट लॉस हो जाए, यानी कि एट्टी परसेंट में, obviously eighty percent of cost price, मैं बार बार लिख रहा हूँ of cost price equals to selling price, तो सेलिंग प्राइस फाइंड करनी है जब कॉस्ट प्राइस आठ सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गया, कितनी आएगी बताओ, आठ आठ चौंसठ, छः सौ चालीस रुपये आएगा मेरे ख्याल से। मतलब इसमें क्या है यार, क्या ही क्वेश्चन है। A wheelchair is sold at the profit of fifteen percent, okay, fifteen percent का Profit में सेल कर दी। Had it been sold for sixty nine less, अगर सिक्सटी नाइन के कम में बेची होती तो they would have been a loss of eight percent loss हो गया होता। फाइंड द कॉस्ट प्राइस, बहुत ईजी है यार, पंद्रह परसेंट का Profit हो गया, यानी कि एक सौ पंद्रह percent of cost price equals to selling price, ये हम जब से लिख रहे हैं साहब। उसने बोला अगर सिक्सटी नाइन कम में बेची होती तो, तो ये भी तो सेलिंग प्राइस ही है ना, तो इसमें से मैं क्या कर रहा हूँ, सिक्सटी नाइन माइनस कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो selling price then would have been a loss of eight percent, तो एट परसेंट लॉस हो जाता, मतलब कितने में सेल हो रही होती फिर नाइन्टी टू परसेंट, तो ninety two percent of C P, right, बस हो गया। अब जो सी पी वाले वर्ड एक तरफ कर लो तो सिक्सटी नाइन को उधर भेज देते हैं, सी पी को उधर ले आते हैं। तो मैं लिख के बता देता हूँ, एक्चुअल में मेरे को लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती वैसे, नाइन्टी टू अपॉन हंड्रेड, बस मैं लिख मतलब कैलकुलेशन समझा रहा हूँ, ठीक है। तो माइनस कर दो, कितना बचेगा, आठ दस अठारह और तेरह तेईस, twenty three C P upon hundred, right. Sixty nine काट देंगे, तीन तरह का नौ, तीन दूनी छः, तीन बार सी पी की वैल्यू कितनी आने वाली, तीन सौ।
थर्ड। और तो ये वाला हमारा जो क्वेश्चन है वो रहेगा होमवर्क, तो आपको ये होमवर्क में करना और मेरे को कमेंट में बताना इसका आंसर कितना होगा। ओके, मैं इसका आंसर बता देता हूँ, चलो मैं बता ही देता हूँ यार, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड है, ठीक है। तो यार ये इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत ईजी होते हैं, इतना डिफिकल्ट नहीं होते हैं। तो उसने बोला पर्सन सेल कर रहा है सोलह परसेंट बिलो, मतलब कम में, तो यानी कि कितने परसेंट में यार, हंड्रेड परसेंट में खरीदी होगी, सोलह परसेंट कम में बेचेगा, तो बताओ तुम कितने परसेंट, यानी कि आई थिंक एटी फोर है ना, eighty four percent of cost price equals to, बच्चे और रो रहे हैं, सेलिंग प्राइस लिखते हैं हम, तो ठीक है हम लिख देते हैं ये है, ठीक है। अब वो क्या करा, अगर इतने में हम बेचते कम में तो equals to selling price, right, इतना हो गया। अब वो क्या कर रहा है, अगर हम सोल्ड कर दें तैंतीस रुपये ज़्यादा, तो या तैंतीस इसमें प्लस कर सकते हैं ना, या इसमें कर लो, बात एक ही है, तो इसमें हम थर्टी थ्री प्लस कर दे रहे हैं, राइट, कर देते हैं, तो फिर हमें गेन हो जाएगा फोर्टीन परसेंट का, समझो फोर्टीन परसेंट का गेन हो जाएगा, यानी कि सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी एक सौ चौदह परसेंट ऑफ कॉस्ट प्राइस। तो मैं इसको हटा करके एक सौ चौदह परसेंट ऑफ कॉस्ट प्राइस लिख सकता हूँ इधर पे, है ना। तो पहले कॉस्ट प्राइस निकाल लो, तो इसको इधर ले जाते एटी फोर को, तो थर्टी थ्री इधर ही रह जाएगा, एक सौ चौदह upon hundred of C P minus eighty four upon hundred of C P minus करेंगे। कमेंट कर देना अगर ये मेथड समझ नहीं आ रहा है तो मैं अच्छे से समझा दूंगा, तो समझ आ जाएगा, राइट। तो कितना हो जाएगा ये, माइनस करेंगे तो सोलह दस छब्बीस तीस, आई थिंक थर्टी थ्री, ये एक ज़ीरो कट जाएगा, ठीक है, और ये इलेवन, सी पी की वैल्यू कितनी आने वाली है एक सौ दस, राइट। अब वो कितना कह रहा है पच्चीस परसेंट Profit हो जाए, कितने में सेल करेंगे यार, पच्चीस परसेंट यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट ना, एक सौ पच्चीस परसेंट में सेल करोगे, वो भी क्या off cost price, cost price तो हमारी आ गई है, इक्वल्स टू सेलिंग प्राइस, तो ज़ीरो से एक ज़ीरो काट लो, ठीक है, पाँच से काट लो, पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस, और मल्टीप्लाई कर लो इसका, ग्यारह पचे पचपन, पाँच अरे दूनी बाईस, सत्ताईस डिवाइडेड बाई टू, दो एकम दो, दो तीन छः और दो सत्ते चौदह दशमलव पाँच, ये आंसर आ जाएगा सेलिंग प्राइस। हो गया, पहला हो गया आंसर, इजी था, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट होगा राहुल सोल्ड कार Profit पंद्रह परसेंट, या पंद्रह परसेंट के Profit में, मतलब एक सौ पंद्रह percent of cost price equals to selling price, right.
It has been sold, अगर इतने रुपए ज़्यादा में बेच देते तो इसमें ही प्लस कर देंगे ना, या इसमें भी प्लस कर सकते हो तुम, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम इतने में ज़्यादा बेचते, ठीक है, then would have been gain twenty percent profit, profit हो जाता, यानी कि कितनी सेलिंग प्राइस हो जाती, एक सौ बीस परसेंट ऑफ कॉस्ट प्राइस, है ना। तो मैं लिख सकता हूँ ना एक सौ बीस percent of cost price equals to selling price. तो सेलिंग प्राइस हमारे वैल्यू इसको हटा करके ये लिख देते हैं एक सौ बीस ऑफ कॉस्ट प्राइस, ठीक है। अब इसको उधर पहुंचा देंगे, माइनस करेंगे एक सौ पंद्रह में से एक सौ बीस यानी कि पाँच upon hundred of C P equals to two five triple zero. बस यार घर में बहुत ज़्यादा ऊधम हो रहा है, खैर ये और आ, मेरे ख्याल से ये आंसर दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा पचास हज़ार कॉस्ट प्राइस। गड़बड़ कर दी क्या, तीन दो पाँच तीन एक ज़ीरो और तीन दो पाँच, चौथा आंसर। एक और करेंगे अब next question. A man sold, जैसे कि वॉच पाँच परसेंट लॉस में बेच रहे हैं, ठीक है, तो ninety five percent of cost price right equals to equals to क्या सेलिंग प्राइस रहता है, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, अगर हम इतने ज़्यादा में बेचते तो, तो इसी में तो प्लस करेंगे ना भाई, इतने में बेच रहे थे तो अगर इतने ज़्यादा में बेचेंगे 56.25 इतने में प्लस करेंगे तो नई सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी, तो वो कह रहा है हमें दस परसेंट Profit होता है, मतलब एक सौ दस परसेंट, इसको हटा देंगे एक सौ दस परसेंट ऑफ कॉस्ट प्राइस। तो बस अब इसको उधर ले जाओ, माइनस करेंगे नाइन्टी फाइव यानी कि पाँच सौ पंद्रह, पंद्रह upon hundred of C P equals to fifty six point two five upon double zero, point हटा करके, ठीक है, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, पंद्रह से डायरेक्ट काट सकते हैं, नहीं आ रहा तो पाँच से काट लेते हैं, पाँच से पंद्रह, पाँच कम पाँच, पाँच कम पाँच, पंद्रह नहीं दस, पचम पच्चीस, तीन से काट लेते हैं, तीन तरका नौ, दस ग्यारह दो, तीन सात इक्कीस, तीन पचास पंद्रह। कुछ गड़बड़ कर दिया मेरे ख्याल से मैंने, मे बी कैलकुलेशन कुछ छोटी सी मिस्टेक हो गई है, एक बार और देख लेते हैं। आ, पाँच से काटा, पाँच से पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच और एक, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, तीन से काट, पाँच से पंद्रह, तीन से काटेंगे तीन, ये तीन त्रिका नौ यार, ठीक है ठीक है सॉरी, तीन सात इक्कीस, थ्री सेवेंटी फाइव, वो नाइन की जगह थ्री लिखना था, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया था, ठीक है कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉस्ट प्राइस बारह पेन, यार देखो इस तरीके के क्वेश्चन जब भी आ जाए कि कॉस्ट प्राइस जो है बारह पेन की, मतलब जो कॉस्ट प्राइस बारह पेन जो हमने खरीदे हैं, जो प्राइस है बारह पेन की, ठीक है, वो प्राइस आठ पेन की सेलिंग प्राइस के इक्वल ही है, मतलब जो दोनों प्राइस सेम ही है। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए तुम्हें क्या करना है, देखो हमने बारह पेन खरीदे, आठ बेच दिए, जितने में खरीदे थे उतने में आठ ही बच गए, तो चार पेन का तो Profit हो गया ना, तो फोर अपॉन ये सेलिंग प्राइस वाली चीज़ होती है ना, वो अपॉन में लिखते हैं और इंटू हंड्रेड, बस खत्म।
यानी कि पचास परसेंट का प्रॉफिट हो गया, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ध्यान रखना जब भी प्राइस सेम हो जाती है ना, सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस, तो हम इस तरीके से कर देंगे। अगला क्वेश्चन देख लो कि ग्यारह आर्टिकल की नाइन के इक्वल है प्राइस, ठीक है, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है। ऑब्वियसली जब हम ग्यारह खरीद रहे हैं और नाइन बेच रहे हैं तो हमारे बच कितने गए, उतनी प्राइस में नाइन जितने ग्यारह जितने में खरीदे नाइन उतने में ही बच गए, तो हमारे कुछ तो बच गए ना, आ, कितने दो बच गए, तो टू अपॉन हमने बेचे कितने थे नाइन अपॉन इंटू हंड्रेड, ठीक है, तो काटोगे तुम twenty two point two two percent आ जाएगा। तो जो इस टाइप के क्वेश्चन है, तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, यही कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस वाले क्वेश्चन करेंगे प्रैक्टिस में, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड share ज़रूर करना, दोस्तों में शेयर करो ताकि उनको भी ये ईजी लगे। कमेंट करना अगर मेथड समझना है तो मैं समझा भी दूंगा नेक्स्ट वीडियो में।